आज के इस वीडियो में हम जानने वाले हैं pseudo noble gas configuration के बारे में। तो हम सबसे पहले जानेंगे कि pseudo noble gas configuration होता क्या है। तो हम जानते हैं कि pseudo noble gas configuration ये नाम से ही, जैसा कि आप जानते हैं, पूरा विस्तार से बता चुका है इसका नाम ही noble gas configuration means ये noble gas का है, और सूडो मीन्स जिसके आउटर मोस्ट, जिसके पास 18 इलेक्ट्रॉन हो। Pseudo noble gas calculation में 18 इलेक्ट्रॉन होते हैं। जैसे कि एग्जांपल, जैसे कि यहाँ पे दिया हुआ है N S two N P six N D ten, तो इसमें देख सकते हैं आप टू सिक्स एट और टेन एटीन इलेक्ट्रॉन है इसमें भी। तो इसके बारे में इसके कुछ प्रॉपर्टी जानते हैं pseudo noble gas configuration की। तो इसके प्रॉपर्टी में सबसे पहला है इसका पोलराइजिंग पावर हाई होता है, they have high polarizing power. Second हम जानेंगे कि they also have covalent character high, means इसका कोवेलेंट कैरेक्टर भी हाई होता है। एग्जाम्पल में हम सिंपली एग्जाम्पल लें सी यू प्लस का। हम लोग जैसे सी यू का लेते हैं तो सी यू में, सी यू प्लस में क्या होता है, सी यू प्लस में होता है वन इलेक्ट्रॉन डोनेट कर देता है तो उसके पास एक कम इलेक्ट्रॉन बचता है। तो सी यू में हम देखते हैं सी यू का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या होता है। सी यू का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होता है one S two two S two two P six three S two three P six three D ten three D ten, उसके बाद एक इलेक्ट्रॉन और ऐड होता है। लेकिन हम C U plus one electron donate कर दें तो इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हो जाएगा one S two two S two two P six three S two three P six three D ten. तो देख सकते हैं आप कि हमारा ये वाला जो हमारा pseudo noble gas configuration में होना चाहिए N S two N P six N D ten, ये तीनों इसमें है, where N is equal to three three three. Okay, अब सिमिलरली ए जी प्लस और ए यू प्लस भी इसके एग्जाम्पल होंगे। और देखिए जैसे जिंक का होता है, जिंक का क्या होता है हमारा electronic configuration one S two two S two two P six three S two three P six three D ten four S two होता है। लेकिन अगर हम इसमें टू इलेक्ट्रॉन डोनेट करवा दें दूसरे बॉन्डिंग या फिर किसी को दे दें, सिंपली डोनेट कर दें, तो इसमें इलेक्ट्रॉन हम लोग क्या किए हैं, लूज़ किए हैं। टू इलेक्ट्रॉन क्या किए हम लोग, लूज़ किए हैं। तो जेड एन टू प्लस बनाएगा, तो जेड एन टू प्लस में three S two three P six और थ्री डी टेन आखिरी में आएगा। सिमिलरली इसके एग्जाम्पल हो जाएंगे H G, H G two plus. Similarly इसका example C D two plus हो जाएगा। तो so they have high polarizing power and covalent character, इसलिए इसका हाई पोलराइजिंग पावर और कोवेलेंट कैरेक्टर होता है। अगले वीडियो हम जानेंगे फजान्स रूल्स के बारे में। तब धन्यवाद।